प्रुष्टार दोस्तों, आज हम आपको दिखने वाले हैं बैगनाथ जो कि ओपर पेस्ट का मोडल है, यह सी पेस्टों की आई है आपको दिखाएंगे कि जो फिट्मेट के दोरान हमने जो केस्ट का इंस्टों यूज किया है और उसके चनल दर जो पॉपिनेंट निकलते हैं चलिए स्टाट करते हैं यहां पर पहले दिखाते हैं वारे ने यहां पर लगा जा हुआ है फिलिंग वाल ठीक इसके साथ है और इन रिड्ड्यूसर को कनेक्ट करने के लिए इस पाइप सैंपल पाइप्लाइन का इस्तिमाल किया है जो कि देख सकते हैं काफी अच्छी तरीके सेफटी से ध्यान रखा है इस यह उसके ठीक नीचे लगाया हुए हमने इंजेक्टर में आपको दिखाता पर वो मैनिफॉल्ट के मिचे से धग गया है और वाइरिंग और साथ में यह भी दिखाते थे आपको कि पाइप जो फिट किया है कितनी सेप्टी का और मजबूती से करा हुआ है टेपिंग का प आपको ड्राइवे इंटरफेस दिखा देता है चलिए यहां देख सकते हैं कि लागा ने इसका पूरा ध्यान रखाता कि वीजबिलेटी असानी हो देखने में असानी हो जाए ताकि ज्यादा मूव ना करना पड़े और पता चल जाए कि कितने सेंजी अभी टैंक में अवेलबल है मैं आपको बूट स्पेस दिखा जैसा कि हम आपको दिखा देते हैं कि इसमें हमने 12 कि लोगा सिलेंडर लगा जाया है और इसके अंदर नोज साड़े आट किलोर कैस आइए थी फिल करवाने के बाद और इसक करीबन सिटी में डेड़ सो और इन आईवे में आगर जाते हैं तो आपको दोसु से भी जाता का मैलेज मिल जाता है नोजल का हमने पूरे ध्यान रखा है फिटिंग के दोरान कि कहीं से भी लिकेज की प्रॉब्लम ना आए कभी और बूट स्पेस की बात करते हैं तो आपक करते हैं काफी एच्छे से मैनेज किया गया है कि नीचे से नीचे ही लिया आया जा सके अकसर इन गाड़ियों में बूट स्पेस कम होने की वज़े से स्टैपनी खड़ी करी जाती है यह थी चोटी से जिजानकारी वैगनार की ही लिया तो जैसे के अमने आपको पूर इत्मिले में दिखाया आपको आपके चाहिए किसमें सेंजी बचे लिए बात करते हो तो आपको बदाने के जैसे स्वरों में ही कि बारा किलों को सिलेंडर लगाने के बहुजूद भी आपकी स्टैपनी ठीपूची इस पंडेशन में आती ह अप उस कवर को प्थाएंगे और दच सकते हैं और निकाल भी सकते हैं अप्री तख्लिस टैको ऑदर बात कर लेते हैं तो उसके अंदर आपको आठ किलो से ज्यादा कां से अजी मी जाते हैं झाधिक विख अगलो इन शेलों पर को जा हुआ रियो कि जासो है